हेलो फ्रेंड्स, पार्ट वन में रह गए थे बहुत सारे सवाल। उन सारे सवालों के जवाब मिलेंगे आपको इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। फाइनली वे सब चर्च में पहुंच जाते हैं और पहली बार ऐसा हुआ कि रसेंडल को अचानक से ये रियलाइज होता है कि उसके कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जाने वाली है। रसेंडल अब थोड़ा नर्वस हो रहा था, उसे सब कुछ धुंधला नजर आ रहा था। रसेंडल जब कतार के बीच से गुजर रहा था तो उसे बस दो ही चेहरे क्लियरली दिखाई दे रहे थे, बाकी सब ब्लरी था। पहला चेहरा था एक लवली लेडी यानी किंग रुडोल्फ की फियांसे प्रिंसेस फ्लेविया का, और दूसरा चेहरा था किंग रुडोल्फ के सौतेले भाई ब्लैक माइकल का। जब रसेंडल ने माइकल को देखा तो उसका लाल सा चेहरा फीका पड़ गया और आश्चर्य या डर से उसके हाथ से हेलमेट छूट कर नीचे गिर गया, क्योंकि माइकल को ऐसा लग रहा था कि रुडोल्फ आज के इस समारोह में नहीं आ पाएगा। इसके बाद क्या हुआ, रसेंडल ने ध्यान नहीं दिया। प्रिस्ट ने रसेंडल के माथे पर जब ऑयल छिड़का तो रसेंडल ने सर झुकाकर उसे स्वीकार किया। यह सेरेमनी का ही एक पार्ट या रूल था। फिर रसेंडल आगे बढ़कर प्रिस्ट के हाथों से र्यूरिटानिया का क्राउन ले लेता है और अपने माथे पर उसे सजा लेता है। इसके बाद रसेंडल को र्यूरिटानिया के किंग का शपथ दिलवाया जाता है। जैसे ही शपथ समारोह खत्म होता है, वो लवली लेडी आकर रसेंडल के बगल में खड़ी हो जाती है। भीड़ में से एक दर्शक चिल्लाकर बोलता है, इनकी रॉयल हाइनेस प्रिंसेस फ्लेविया आ गई। हाइनेस का मतलब ये एक ऐसा टाइटल है जो रॉयल फैमिली से बिलोंग करने वाले मेंबर्स के लिए यूज किया जाता है। प्रिंसेस फ्लेविया रसेंडल के हाथों में हाथ डालकर खड़ी हो जाती है। इसके बाद आता है ड्यूक माइकल। उसके पाँव लड़खड़ा रहे होते हैं, वो अपने दाएं बाएं देख रहा होता है। ऐसा लग रहा था जैसे वो वहां से भाग जाना चाहता हो। वो रसेंडल से हाथ मिलाता है और उसके हाथों को चूमता है। डर के मारे उसके लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई लग रहे थे। रसेंडल भी बहुत ही मैनर्ड वे में माइकल के हाथों और गालों को चूमता है। जब ये सब ओवर हो जाता है तो रसेंडल को ऐसा फील होता है जैसे वे दोनों बहुत ज़्यादा ग्लैड हो। लेकिन इस पूरे सेरेमनी में ना तो प्रिंसेस फ्लेविया को रसेंडल पर कोई शक होता है और ना ही ब्लैक माइकल को। पूरी भीड़ में कोई इस बात को इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि जिसका कोरोनेशन हुआ वो किंग नहीं बल्कि कोई और है। रसेंडल एक घंटे तक सभा में खड़ा रहा। वो इस वक्त र्यूरिटानिया का राजा है। सारे लोग बारी-बारी से उसके हाथों को चूम रहे थे। इसके बाद वे सारे लोग पैलेस की तरफ जाने लगते हैं। रसेंडल और फ्लेविया कैरेज में बैठ जाते हैं। तभी प्रिंसेस फ्लेविया कहती है, आपको पता है रुडोल्फ, आज आप थोड़े अलग लग रहे हो। ये बात रसेंडल के लिए तो सरप्राइजिंग नहीं थी क्योंकि उसे पता था कि वो रुडोल्फ नहीं है, लेकिन इस बात से रसेंडल को एक पल के लिए थोड़ा डर लग गया। फिर भी वो इस बात को संभालते हुए कहता है, माय डियर प्रिंसेस, आपको ऐसा इसलिए लग रहा होगा क्योंकि आज का दिन मेरी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट डे है और आज जिस तरह से लोगों ने मुझे ग्रीट किया वैसा पहले कभी नहीं हुआ था, वैसा आज से पहले मेरे साथ कभी नहीं हुआ था। इस बात पर वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और स्माइल करते हुए कहती है, क्या आपने माइकल को नोटिस किया था? तो रसेंडल कहता है, हाँ, वो मुझे खुश नहीं लग रहा था। प्रिंसेस फ्लेविया आगे कहती है, आप थोड़ा केयरफुल रहना और उस पर नज़र भी बनाए रखना, हाँ पर ज़रूरत से ज़्यादा नहीं। तो रसेंडल कहता है, हाँ मुझे पता है, माइकल वो सारी चीज़ें चाहता है जो आज मुझे मिली है और इसके लिए मैं भी वो मुझे नुकसान पहुंचाने की भी कोशिश करे। बातें करते हुए वे सब महल पहुंच जाते हैं। गन्स की फायरिंग होती है, ढोल बजते हैं, फूल बरसते हैं और सारे लोग जय जयकार करते हैं। लोग कतार में उनके स्वागत के लिए खड़े थे। रसेंडल मार्बल की सीढ़ी पर चढ़ने के लिए प्रिंसेस फ्लेविया को अपना हाथ देता है और खुद एक क्राउन किंग की तरह एंटर करता है और सोचने लगता है कि इस वक्त र्यूरिटानिया के असली किंग यानी रुडोल्फ क्या कर रहे होंगे। आपके बुक में तो बस इतनी ही स्टोरी दी गई है। सबसे एंड में इटैलिक्स में एक पैरा लिखा हुआ है, उसमें ये बताया गया है कि ब्लैक माइकल किंग रुडोल्फ को किडनैप कर लेता है और रसेंडल को काफ़ी लंबे टाइम तक रुडोल्फ की जगह पे रहना पड़ता है। अगर आपको आगे जानना है कि रसेंडल किंग रुडोल्फ को कैसे रेस्क्यू करता है और र्यूरिटानिया के थ्रोन को ब्लैक माइकल से कैसे बचाता है, तो इसके लिए आपको पढ़नी पड़ेगी एक स्टोरी जिसका नाम है द प्रिजनर ऑफ जेंडा। ये पूरी स्टोरी और प्रिजनर ऑफ जेंडा की एक पार्ट है। सो, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.